देश के हर इंसान के दिल में एक ख्वाब होता है उस ख्वाब के साथ उसके मन में कुछ विचार भी होता है एडियाइज भी होते हैं कुछ लोगों के आइडियाज हर दिन पैदा होते हैं और शामस होते होते बाल मुर्ति हो जाता है लेकिन कुछ लोग होते हैं जो आइडिया के साथ इन्वाल्व हो जाते हैं वो उससे बहार नहीं निकलते हैं और पूरा परिवार परेशान हो जाते हैं कि यह कुछ करता नहीं, बस इसी में लगा रहता है, किसी से मात नहीं करता है, यार दोस्तों से नहीं मिल रहा है, क्या हो गया है इसको, कि पागल तो नहीं हो गया, लेकिन वही एक दिन कुछ कमाल करके दिखा देता है, तब पूरे परिवार को लगता है नहीं नहीं साब इसमें तो पहले से ही अथा था आप में से सब के जीवन में एक अनुभव आया होगा जो सर्वनोश आपने सुना किसी की माने कहा हो या न कहा हो लेकिन कम अधिक मात्रा में आपको सब को अनुभव आया ही होगा कि क्योंकि ज्यादा तार ये फर्स जनरेशन एंट्रेप्रिनर है और स्टार्ट अप्स कि और जब कुछ सोचा हो गया कि नहीं भीटे अपना काम नहीं तु कहीं नोकरी कर ले शुरू में जब दोस्तों ने सुना होगा बहुत मजाक उड़ाया होगा उफास किया होगा जाते आते आते आपको उसी उपनाम से सुनाते होगे यह कुछ करने वाला है यह करने वाला है फिस एक पल आया होगा सारी दावर विरोध हुआ होगा सब दूर परिवार के लोगों ने विरोद के ओग नहीं है नहीं करना है जाओ कमाओ नोक्री कर लो देखो उसका पहचान है वो नेता जी को जानते हैं जाओ उसको मिल लो उस विरोद के बावजूद भी जो ठीके होंगे आज सब लोग कहते होंगे ग्यार इसने तो कमाल कर दी कुछ ऐसा मुझे भी करना है कि एक भीतर से उर्जा होती है भीतर में सपने होते हैं उसके साथ खब जाने का इरादा होता है तब जाकर के परिस्तित्या पलटती है और दुनिया में हर किसी ने यह किया होगा कभी आज हम सोचें कि फॉर्टिंट्स पिंटी त्री आई थिन फॉर्टिंट्स पिंटी त्री कोलॉम्बस जब निकला होगा क्या मिलने वाला था लेकिन इसको लगा होगा कि कोई एक नया रूट मुझे खोजना है विश्व को मुझे जोड़ना है और वह चल पड़ा और चलने के पहले उसने घे सारी चीचों का धेन किया होगा टेकनलोजी डिवलप की होगी और नया एक उसने स्पाइस रूट को दुनिया को दिया होगा आज आज जो स्पेस में काम कर रहे हैं शुरू जब हुआ होगा तब लोग मजाक उड़ाते होंगे यार यह क्या कर रहे हैं हर चीज की कहीं स्थरुवात होती है तो जो करता है उसी को दिखता है क्या होने वाला है और उसको वही दिखता है कि यह पांदल है और इसलिए जिनोंने यह सफलता पाई है वे सरफ एंटर्परनर नहीं है एक प्रकार से एडवेंचर उनकी प्रकृति का हिस्सा है तब जाकर के होता है स्टार्टर की सबसेक्स सिर्ण एंटर्परनर्शिप कॉलिटी से नहीं है रिस्टेकिंग केपिसिटी एडवेंचर करने का इरादा यह उसके साथ जूड़ता है और तब जाकर के हम दुनिया को कुछ दे सकते जो कुछ करने के इरादा से आता है पैसे उसके लिए बाई प्रोड़क्ट होते हैं और आप सबने देखा होगा कि आप लोगों ने जब शुरू किया होगा तब आपने बैंक बैलेंस क्या होगा यह कभी नहीं सोचा होगा लेकिन किसकी जिन्दगी में क्या बढ़लाव लाता हूँ यह सोचा होगा तब हुआ होगा कि हर किसी के पास बिलियन डॉलर का काम हो रहा है और दो हजार लोग काम करें जरूर रहेंगे पांच लोगों को भी अगर मैं रोजगार देता हूँ मेरे देश को आगे बढ़ा रहा है एक साइकोलोजिकल चेंज लाना है कि यूथ के दिमाग में जॉब सीकर की मानसिक्ता से उसको बाहर लाना है वो जॉब क्रियेटर बने और एक बार उसके दिमाग में आ गया कि मुझे मुझे दो लोगों के जिन्दगी के बद समालना है वो कर लेगा जिस देश के पांस 800 मिलियन थर्टी फाइव से काम आयू के नवजवान हो जिस देश के नौजवानों के पांस टैलेंट हो हाथ में हुनर हो अपरम पार सपने हो और पुरी दुनिया में अवकास ही अवकास हो क्या नहीं हो सकता है अगर आप अपने MLM बिजनस के बारे में लोगों को नहीं बता पा रहे हैं तो MLM Online.in पे अपनी बिजनस एड पोस्ट कीजिए और पुरे भारत में लोगों के साथ जुड़ जाइए